हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपका Technical Assistant में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हमारे Instagram Post को डेस्कटॉप से किया जाता है। जी फ्रेंड्स, अगर आपको अपने पर्सनल computer या Laptop से Instagram पे कोई फ़ोटो या वीडियो अपलोड करना है तो वो कैसे करेंगे, आज इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो आप अपने कोई भी ब्राउज़र पे जाके सबसे पहले अपना Instagram अकाउंट लॉगिन कर दीजिए। लॉगिन करते ही आपको अपने पेज पे यानी कि अपने डेस्कटॉप पे इस तरह से कुछ पेज दिखेगा जहां पे आप अपने अपलोड किए हुए PHOTOS देख सकते हैं, लेकिन यहां पे कुछ नया अपलोड नहीं कर सकते हैं वाया डेस्कटॉप। तो जी फ्रेंड्स, अब, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर हमें अपलोड करना है हमारी कोई फ़ोटो या वीडियो डेस्कटॉप से कोई फ़ोटो आपको लेके Instagram पे अपलोड करनी है तो आप क्या करेंगे, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद इंस्पेक्ट एलिमेंट पे क्लिक कर देना है। आप ये भी कर सकते हैं या आप कंट्रोल की का भी यूज़ करते हैं, शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस शिफ्ट आई का यूज़ करके आप इस तरह से अपना कोडिंग ओपन कर सकते हैं। तो ये सोर्स कोड है, यहाँ पे हमें कोई चेंजेस नहीं करने फ्रेंड्स। अब हमें यहाँ, यहाँ से क्या करना है, तो यहाँ पे आप राइट साइड देखिए, यहाँ पे एक डोंगल की आपको रिस्पॉन्सिव डिवाइस मोड मिलेगा जहाँ पे आपको क्लिक करना है, या आप कंट्रोल की का यूज़ कर सकते हैं, control plus shift plus M का यूज़ कर सकते हैं। आप जैसे ही control plus shift plus M डालोगे तो यहाँ पे आपको जो ये व्यू है वो डेस्कटॉप से आपको अपनी मोबाइल की तरह दिखेगा। जी फ्रेंड्स, आप इसे यहाँ पे क्लोज कर दीजिए और ये देखिए अब आपका मोबाइल जिस तरह से आपको Instagram पेज दिखाता है इस तरह से आपको अपने डेस्कटॉप पे दिखेगा। लेकिन अभी भी हम यहाँ पे स्टिल यहाँ पे हम अपलोड नहीं कर सकते हमारी PHOTOS को। तो उसके लिए क्या करना है, तो यहाँ पे आपको control plus F five press करना है। Control plus F five press करते ही आपका व्यू चेंज होगा और यहाँ पे आपको ये देखिए, यहाँ पे होम पेज, सर्च, एडिशन के लिए ये प्लस वाला साइन जहाँ से हम क्लिक करके हमारी PHOTOS अपलोड कर सकते हैं। जिस तरह से आपके मोबाइल में ये पैनल दिखता है उसी तरह से आपको ये डेस्कटॉप पे भी पैनल मिलेगा। जी फ्रेंड्स, आपको control plus F five press करना है। उसके बाद अब यहाँ से आप इजीली यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ से आप कोई भी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ये फ़ोटो अपलोड करना चाहता हूँ तो ये फ़ोटो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हो। आपको कोई फ़िल्टर देना है हमारे इमेज को तो यहाँ से आप फ़िल्टर भी देख सकते हैं। पहले ये फ़िल्टर हम नहीं देख सकते थे या नहीं दे सकते थे, तो अब ये फ़िल्टर का ऑप्शन भी यहाँ पे आ गया है। तो नेक्स्ट करना है और यहाँ से आपको जो भी लिखना है वो लिख लीजिए। लिखने के बाद आपको यहाँ से शेयर कर देना है। तो यहाँ पे हमने देखा कि किस तरह से हमारे डेस्कटॉप के थ्रू या Laptop के थ्रू हमारी कोई इमेजेस हम Instagram अकाउंट पे अपलोड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा रखता हूँ आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया होगा। प्लीज़ आप मुझे कमेंट कीजिए, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को शेयर कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल. इसी तरह से नए ट्रिक्स एंड Tips हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। Please stay with us. Thank you for watching my video.